Hello students, I am Pramod Sharma, faculty of Geography and very warm welcome in the class of Atlas Guru. और बच्चों बताइए, सभी लोग अच्छे हैं? आप लोग पढ़ाई लिखाई ठीक चल रही है? कोई प्रॉब्लम, कहीं कोई शक या सवाल? मैं उम्मीद करता हूं कि सब कुछ बहुत अच्छा होगा। बच्चों की जैस, जैसा कि आप लोग जानते हैं, हम लोगों का कारवां चल रहा है और इस क्रम में मैंने विशेष रूप से NORTH AMERICA डिस्कस किया। NORTH AMERICA के डिस्कशन के क्रम में बहुत सारी बातें बच्चों मैंने डिस्कस कर दी, विशेष रूप से उसकी फिजियोग्राफी, उसका अपवाह तंत्र, अपवाह तंत्र में नदियां, झीलें, जलप्रपात, बहुत सारी चीजें। उसी क्रम में मैंने अपना कारवां आगे बढ़ाया था और इस क्रम में मैंने विशेष रूप से बच्चों आप लोगों के साथ पॉलिटिकल ज्योग्राफी भी डिस्कस किया था। बच्चों इस क्रम में मैं आप लोगों के साथ एक खास डिस्कस करने जा रहा हूं। अब हमारी ये क्लास एक और भी नए फ्लेवर में होगी, नए तरह से होगी। जो आपके NCERT है, मैं चूंकि अभी तक काफी कॉन्टिनेंट पढ़ा चुका हूं, विशेष रूप से कह सकते हैं अफ्रीका, ओशिनिया रीजन, आपका साउथ अमेरिका, NORTH AMERICA आज कंप्लीट हो जाएगा। अब जल्दी ही मैं कुछ इस पर क्या क्वेश्चन बन सकते हैं, इस पर क्या NCERT बेस्ड क्वेश्चन बन सकते हैं, अब मैं आगे जल्दी ही क्लास में अपनी डिस्कशन शुरू करूंगा। अभी एज सच मैं टाइम नहीं बांधूंगा, बट अगले कुछ ही दिनों में, एक दो दिनों में आप लोग नए फ्लेवर के साथ क्लास को नए तरह से देखोगे, ताकि आपकी बेसिक जो चीजें हैं वो बहुत यानी फाउंडेशन स्ट्रांग हो जाए। और बच्चों एक बात ध्यान रखना, फाउंडेशन स्ट्रांग जितना ही होता है, बिल्डिंग उतनी ही बुलंद बनती है। यानी कि बुलंद फाउंडेशन पर ही बुलंद बिल्डिंग का निर्माण होता है। तो जो भी पढ़ाया गया है बच्चे उसका कितना अभ्यास कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, इसको लेकर मैं विशेष रूप से अपना एक नया प्रोग्राम लेकर आ रहा हूं और मैं उम्मीद करता हूं आप लोग बहुत इंजॉय करेंगे और आप लोगों के लिए बहुत ही फ्रूटफुल साबित होगा। बच्चों ये बड़ी खास बात मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करना चाह रहा था। आज थोड़ा सा टॉपिक बचा हुआ है, पंद्रह बीस आधा घंटे का वीडियो है और इस आधे घंटे के वीडियो में बच्चों एक बड़ी खास बात आप लोगों को दिखाई देगी कि उत्तरी अमेरिका के पूर्वी तट से जहां से सबसे ज्यादा क्वेश्चंस आते हैं वो मैं डिस्कस करने जा रहा हूं। कई बार प्रश्न यहां से पूछे जा चुके हैं कि ये नगर किस तरह की एक्टिविटी परफॉर्म करते हैं, कौन से क्षेत्र में स्थित हैं, इन सभी पर आगे मैं अपनी क्लास में बच्चों चर्चा करने जा रहा हूं। सो कीप पेशेंस और आइए फिर हम लोग शुरू करते हैं। ठीक है बच्चों, आइए बच्चों आज कुछ क्लास इस वाले कलर पर डिस्कस किया जाए। जैसा कि बच्चों आप लोग जानते हैं, मैंने पिछली क्लास में उत्तरी अमेरिका में विशेष रूप से कनाडा का कंप्लीट डिस्कस किया। आप लोग पुराने वीडियो को देखिएगा, उस वीडियो को ही देख लीजिए, इससे बाहर कोई क्वेश्चन नहीं जाएगा। आप ध्यान से बस वीडियो को देखते रहिए, एकदम लगेगा जैसे कोई मूवी चल रही हो and discussion is going on. The first thing. Second, USA जो NORTH AMERICA का सबसे महत्वपूर्ण देश है, उसके पश्चिमी तटों के नगरों की भी मैंने डिटेल चर्चा कर दी थी। उसके बारे में मैंने बहुत डिटेल बताया था बच्चों, आप लोगों को याद हो थोड़ा सा रिकॉल करो। और फिर इन सब के बाद आज जरा अब हम लोग NORTH AMERICA के पूर्वी तट पर चलते हैं और कुछ आंतरिक भागों में उसके स्थित नगरों को देखते हैं और साथ ही साथ इसके दक्षिण पूर्वी भाग में द्वीप जो हैं कुछ देशों के रूप में उन पर चर्चा करेंगे। और इसी का जो भाग नीचे टेल के रूप में दिखाई देता है, जिसे कई बार लैटिन अमेरिका भी बोल दिया जाता है या फिर कई बार मध्य अमेरिका भी बोल दिया जाता है, उस पर भी हम लोग चर्चा करते हैं, यानी कि मैक्सिको, हंडुरास, बेलीज, है ना, इन सब पे हम लोग चर्चा करेंगे। तो ये क्लास का हमारा शेड्यूल हुआ और इस क्रम में थोड़ा सा देखते हैं भाई बच्चों, जल्दी से एक मैप बना लो फटाफट आप लोग। बच्चों की बात ध्यान रखना, जितना ज्यादा मैप होगा उतना ही आपके लिए चीजें आसान होंगी। ये आज का हमारा कुछ डिस्कशन का टॉपिक है और इस क्रम में हम लोग जरा डिस्कस करते हैं cities of USA which situated in the eastern side. In last class I have discuss about, याद करिए जरा, यहीं पर बहुत ही महत्वपूर्ण सिटी था सिएटल, जिसकी मैंने चर्चा की थी। देन बच्चों यहीं पर था आपका शहर सैन फ्रांसिस्को, देन वहीं पर लॉस एंजल्स, सैन डियागो, ये सारे इंपोर्टेंट शहर जो वेस्टर्न साइड में हैं उनकी चर्चा की थी, जिससे रिलेटेड क्वेश्चंस आपके पेपर में पूछे गए। Then today now I am going to discuss in eastern side. बच्चों ज्यादातर एक खास बात देखोगे, या जब पॉलिटिकली स्टडी करोगे NORTH AMERICA की, especially in the context of USA, then simply you can say the most of cities and economically highly prosperous city of USA and not only USA, some worlds, some important city of the world situated on the coast of eastern side of USA. दुनिया के कुछ सबसे धनी शहर, दुनिया के कुछ सबसे बड़े शहर आप लोगों को यूएसए के पूर्वी भाग में सिचुएटेड दिखाई देंगे। जरा सोचने वाली बात है बच्चों, क्यों? Why the most of big cities of USA situated in the eastern side? यदि आप जवाब ढूंढेंगे तो थोड़ा सा इतिहास में जाना पड़ेगा, और आप वैसे भी वर्ल्ड हिस्ट्री आपका अब तो इतिहास भी है तो वर्ल्ड हिस्ट्री में भी पढ़ोगे। इसलिए बच्चों मैं कहता हूँ ज्योग्राफी समझोगे तो जीएस की हिस्ट्री समझना आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा, और उस पर यदि ज्योग्राफी ऑप्शनल है आपका तो जीएस के बहुत सारे टॉपिक्स को, स्पेशली जो वर्ल्ड हिस्ट्री है वो दाएँ बाएँ की चीज़ हो जाती है, यूँ ही घूमने लगती है। तो जब यहाँ पे थोड़ा सा सोचोगे कि ऐसी कौन सी ज्योग्राफिकल बात थी जिसकी वजह से आपके मोस्ट ऑफ सिटीज यहीं पर इमर्ज हुए, तो सिंपल सी बात है, मैंने आपको फिजिकल कंडीशन में बताया था कि this region is a region of Piedmont plain. यह जो पूरा क्षेत्र है पिडमोंट प्लेन का एरिया है, पूरा का पूरा, है ना, पिडमोंट प्लेन एरिया। अब ये जो पिडमोंट प्लेन एरिया था, प्लेन एरिया है, कोस्ट है, और ज्यादातर लोग आ कहाँ से रहे हैं? यूरोप से। भाई NORTH AMERICA में ज्यादातर पॉपुलेशन कहाँ से है? From the Europe, specially Britain कह सकते हो, फ्रांस कह सकते हो, स्पेन, पुर्तगाल, इन्हीं क्षेत्रों से ज्यादातर पॉपुलेशन आके सेटल्ड हुई। चूँकि प्लेन एरिया था, कोस्टल पार्ट होने की वजह से बंदरगाहों के विकास करने में आसान चीजें थी यहाँ पे, और तुरंत यहाँ से माइग्रेशन, आना जाना, यानी यहाँ से वहाँ जाना, वहाँ से यहाँ आना ज्यादा आसान था। समझे बच्चों? इसलिए यह क्षेत्र धीरे धीरे बहुत तेजी से इमर्ज हुआ। और शायद उसी क्रम में आप लोगों को याद हो कि यहाँ पे शुरुआती दौर में तेरह बस्तियाँ विकसित हुई, और यही तेरह बस्तियाँ ब्रिटेन से युद्ध करके स्वतंत्र हुई और बाद में यूनाइटेड हुई, तो बन गया USA, United States of America. यानी कि शुरुआती दौर में तेरह बस्तियाँ ये सभी इंटीग्रेट हुई। हालाँकि शुरुआती दौर में यह हुआ कि भाई 1776 में जब ये फ्री हुए तो यह हुआ कि नहीं भाई छोड़ो हटाओ, अलग-अलग सब जने रहेंगे, दुश्मन तब हमारा एक था, हम सभी मिलके एक होके उस दुश्मन को मार भगाए। अब भाई सब अलग अलग रहेंगे, कुछ दिनों रहे भी, बट बाद में वहां के नेताओं को ये बात समझ में आई कि नहीं भाई अलग अलग रहे तो बड़ी सारी समस्याएं हो सकती। तो क्या समस्या हो सकती है? सुरक्षा की, करेंसी की, आवागमन की, क्योंकि छोटे छोटे एरिया थे ना, तो ऐसे में फिर वहां जाता अरे भाई कोई एक्स देश शुरू हो गया, वहां गए वाई देश शुरू हो गया, वीजा चाहिए, वो चाहिए, वो चाहिए, बहुत सारी प्रॉब्लम। तो उसी का फिर सोल्यूशन निकाला गया, नहीं भाई ऐसा करते हम लोग यूनाइटेड हो जाते हैं और कुछ चीजों को हम लोग एक जगह रखते हैं, जैसे डिफेंस, करेंसी, कम्युनिकेशन, ट्रांसपोर्टेशन, कुछ चीजों को हम लोग एक जगह से देखते हैं, इंटरनेशनल रिलेशन, और बाकी इंटरनली चीजें फ्री है। इसीलिए आप लोग देखोगे यूएसए में दो झंडा चलता है, दो नागरिकता होती है, केंद्र की होती है और एक राज्यों की भी होती है। खैर ये कुछ बातें हैं अपनी वहाँ की, आप लोग पॉलिटी में कभी पढ़ना चाहोगे तो वहाँ पर मिलेगी, या फिर हिस्ट्री पढ़ोगे तो उसमें थोड़ा बहुत कुछ चीज़ें मिल सकती। तो यहाँ पर कहने का मतलब शुरुआती दौर में बस्तियां बसी, फिलाडेल्फिया में सिग्नेचर हुआ कि yes now from now we are united, और वहीं से इमर्ज हुआ यूएसए। और इसीलिए आप लोगों ने सुना होगा फिलाडेल्फिया को बर्थ प्लेस ऑफ यूएसए भी कहा जाता है। And Philadelphia considered as one of the most important city of USA. आप देखोगे ईस्टर्न कोस्ट पे यहाँ पे जाओगे तो आपको फिलाडेल्फिया मिल जाएगा बच्चों, पता आप लोगों को? इस वाले रीजन में आपको आसानी से फिलाडेल्फिया मिल जाएगा। This city is a very very important city. देखो फिलाडेल्फिया होगा, तो वहीं पर यूएसए का जन्म हुआ, so known as a birth place of USA. बाद के समय में धीरे धीरे एक्सपेंशन करते हुए, यानी कि आंतरिक भागों का एरिया चूंकि खाली था, आंतरिक भागों का एरिया बहुत ज्यादा घना बसा नहीं था, धीरे धीरे वेस्टर्न साइड में एक्सपेंशन किया गया, जीता गया, मिलाया गया। कुछ एरिया को लालच दिया गया कि भाई आप हमारे से जुड़ जाइए, बहुत सारे जुड़ते चले गए, बहुत सारे नहीं माने, सैनिक कार्रवाई की गई कि अबे चलो इधर आओ, बहुत हो गया। जैसे भारत में आप लोग देखते हो कि भारत में बहुत सारी जो देसी रियासतें थी उनका थोड़ा मामला डोलड्रम में था, पटेल जी ने सबको मनाया भी, यानी छड़ी और पुरस्कार की नीति सुना होगा कि भाई जो प्रेम से आ गए, आइए भाई स्वागत है आपको, हम बहुत सारी सुविधाएँ देंगे। जो नहीं माने उन्हें छड़ी दी गई, यानी कि तो थोड़ा पीटा गया। उसी क्रम में आप लोगों ने सुना होगा आपका हैदराबाद, जूनागढ़ वगैरह, गोवा, कई जगहों पर पुलिस और सैनिक कार्रवाई वगैरह करके उन सभी को इंटीग्रेट किया गया। फिर उसी में देखते हैं जम्मू कश्मीर को, उसमें भारत सरकार में विलय किया गया सहमति से। तो कुल मिला के कहने का मतलब यह है कि अनेक माध्यमों से संयुक्त राज्य अमेरिका को बनाया गया। और बच्चों लास्ट में एक और बात हुई, खरीदा भी गया। एक इंटरेस्टिंग बात आप लोगों के जान, थोड़ा सा जानिएगा। इंटरेस्टिंग बात यह रही कि बहुत सारे क्षेत्रों को खरीदा भी गया, जैसे अलास्का। अलास्का को 1867 में रसिया से 2 करोड़ यूएस डॉलर में खरीद लिया गया था। यानी कि कह सकते हैं ये जो यूएसए देश बना आपसी सहमति से बना, जैसे शुरुआती दौर की 13 बस्तियाँ, बहुत सारे लोगों ने बाद में सहमति दी, तो बहुत सारे लोगों को विजित किया गया, बहुत सारे लोगों को विजित किया गया, यानी कि उन्हें मिला लिया गया जबरदस्ती, जैसे खासकर वेस्टर्न साइड के स्टेट जो थे, और बहुत सारे को खरीद लिया गया क्या भाई इधर आओ, जैसे अलास्का। तो इस तरह से इमर्ज हुआ, क्योंकि ईस्टर्न साइड के नगर यहाँ पर पॉलिटिकली ज़्यादा ये एरिया आपको स्ट्रांग मिलेगा, इसीलिए यहाँ से जो थोड़ा हम लोग शुरू करते हैं। जैसा कि मैंने अभी बताया कि यह एरिया प्लेन होने की वजह से और साथ ही साथ कोस्ट पर लगने की वजह से यह एरिया बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है। और इस एरिया में बच्चों बड़ी खास बात यह दिखाई देती है कि ज़्यादातर औद्योगिक नगर दिखाई देते हैं और ये जनसंख्या के बड़े-बड़े केंद्र हैं। और इंटरेस्टिंग बात उससे ये है भी बच्चों, अपने एटलस में जाओ, एक के बाद एक सिटी, एक के बाद एक सिटी, एक के बाद एक सिटी आपको यहां से मिलेगा यहां तक, यानी कह सकते हैं ऊपर बोस्टन वगैरह से मामला शुरू होगा, मैसाचुसेट्स से शुरू होगा, और नीचे अटलांटा जो यहाँ पर सिटी है आप देखोगे continuously one by one, one by one city expanded are there, यानी कि अर्बनाइजेशन कंटिन्यूअस देखा जाता है। इसीलिए बच्चों आप लोगों ने एक वर्ड सुना होगा, कनर्बेशन।
कनरबेशन यानी हिंदी में बोलते हैं सन नगर। हिंदी में क्या है? सन नगर। ठीक है, सन नगर का सिंपल मतलब होता है साथ साथ बसे नगर, यानी कि यह एक ऐसी अवधारणा है जिसमें माना जाता है, कभी आप लोगों को जब ह्यूमन ज्योग्राफी में पढ़ाऊंगा तो डिटेल डिस्कस करूंगा, ये आता है सेटलमेंट में, कि सन नगर एक ऐसी अवधारणा है जिसमें देखा जाता है कि दो नगर अपने विकास के क्रम में एक दूसरे से इतने जुड़ जाते हैं कि यह पहचानना मुश्किल हो जाता है कि वास्तव में कौन सा शहर शुरू हुआ और कौन सा खत्म हुआ। हो सकता है क्या? बिल्कुल यस। जैसे nowadays Delhi and Ghaziabad, nowadays Delhi and Gurgaon. Delhi और गुड़गांव जाइए, पता ही नहीं चलेगा यार दिल्ली कब खत्म हो गई और गुड़गांव कब शुरू हो गया। या सेम कंडीशन दिल्ली और गाजियाबाद, पता ही नहीं चलता। ठीक है, तो इस तरह से यह अवधारणा अप्लाई होती। जब इस अवधारणा को यहाँ पर देखोगे तो आप अपने मैप में देखो, इस यहाँ से एक के बाद एक जैसे देखोगे, यहीं पर न्यूयॉर्क होगा, यहीं उसी के नीचे फिलाडेल्फिया होगा, वहीं बैकग्राउंड में वॉशिंगटन डीसी होगा, देखो बाल्टीमोर होगा, ऊपर बोस्टन होगा, एक एक के बाद एक सिटी, एक के बाद एक सिटी, सब मिलते जा रहे हैं। तो वही है कनरबेशन, याद रहेगा बच्चों। तो दुनिया का सबसे बड़ा कनरवेशन है जो अटलांटिक ओशन के साथ है, अटलांटिक ओशन है ना, अटलांटिक ओशन के साथ है, तो इसे ही नॉर्थ अटलांटिक कनरबेशन बोला जाता है बच्चों। कनरबेशन यानी कंटिन्यूअस अर्बनाइजेशन, ये दुनिया का सबसे बड़ा कनरबेशन है, near about 900 kilometre long. It extended near about 900 kilometre long. तो इस कनरवेशन को आप लोग ध्यान रखिएगा, पूछ दिया जाए, हालांकि पीटी में संभावना कम है, but for the general information if you want to know तो you can say कि नॉर्थ अटलांटिक कनरवेशन जो यूएसए में है, दुनिया का सबसे बड़ा कनरवेशन, जिसमें New York, Philadelphia, Baltimore, Boston, Washington DC, Atlanta, Richmond जैसे जैसे अनेक बड़े बड़े शहर स्थित है। ये देखिए, ये देखिए, एकदम एक के बाद एक एटलस होगा, सब लोग खोलिए अपना, एक के बाद एक के बाद एक नगर यहाँ पर आप देखोगे सिचुएटेड मिलेंगे। और इन्हीं नगरों को कहते हैं दुनिया का सबसे बड़ा कनर्बेशन। इसमें मैप में देखोगे तो आपको दिखाई देगा New Hampshire, New Hampshire, Massachusetts, Boston, देखो उसमें सारे दिए हुए, Connecticut, New York, New Jersey, Philadelphia, Delaware, Washington DC, Maryland, Norfolk, देखो वहां पर सभी स्थित हैं। और नीचे आओगे तो आपको मिल जाएगा अटलांटा। तो यह बच्चों दुनिया का सबसे बड़ा बेसन, आप लोग ध्यान रखना। अब जरा एक बात और, ये जो नगर है ना, they are very famous for different kind of activities. जैसे देखो एकदम नॉर्थ में आपको जो मिलेगा मैसाचुसेट्स, मैसाचुसेट्स के बारे में आप लोग जानते होंगे। मैसाचुसेट्स स्पेशली एजुकेशन के लिए दुनिया में फेमस, आप लोगों ने एमआईटी का नाम सुना होगा, एमआईटी का नाम आप लोगों ने सुना होगा, मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी, जो दुनिया का सबसे बढ़िया मतलब नंबर वन इंजीनियरिंग इंस्टीट्यूट्स माना जाता है, जहां पर हर इंजीनियर की तमन्ना होती है कि भाई काश मैं मैसाचुसेट्स पढ़ने जाऊं। खैर मैसाचुसेट्स के बाद बच्चों नीचे आओगे तो वहीं पर बोस्टन मिलेगा। बोस्टन भी एजुकेशन के लिए काफ़ी फेमस रहा है, ये भी बोस्टन यूनिवर्सिटी सुना होगा आप लोगों ने। फिर NORTH AMERICA में जब आप यूएसए की स्वतंत्रता आंदोलन पढ़ो, स्वतंत्रता का आंदोलन पढ़ोगे तो उसमें बोस्टन टी पार्टी भी सुनाई पड़ेगी। फिर वहीं नीचे आओगे बच्चों, स्पेशली बोस्टन मतलब पोर्ट भी है कह सकते हो, और वहीं पर जब नीचे आओगे तो आपको मिलेगा न्यूयॉर्क, जो प्रिंटिंग प्रेस, पब्लिकेशंस, अपने स्काई स्क्रैपर्स, इन सभी चीज़ों के लिए दुनिया में फेमस है। याद रहेगा न्यूयॉर्क। और New York is also famous as a Big Apple, याद रहेगा। यहाँ पे जो न्यूयॉर्क शहर है बच्चों, ये देखिए न्यूयॉर्क, यहीं पे जो न्यूयॉर्क शहर है, दिस शहर is very very famous for printing and publication, and इसका निक नेम भी है सिटी ऑफ स्काई स्क्रैपर्स। इसे कहते हैं सिटी ऑफ स्काई स्क्रैपर्स, यानी कि ऊंची ऊंची गगनचुंबी इमारतों का शहर। आप लोगों ने मैनहट्टन का नाम जरूर सुना होगा। मैनहट्टन इसी का एक सबर्ब है जहां दुनिया की सबसे ऊंची ऊंची सर्वाधिक संख्या में इमारतें पाई जाती हैं। अब आप कहेंगे सर हमने तो सुना बुर्ज खलीफा सबसे ऊंचा है। नो डाउट बुर्ज खलीफा बच्चों ऊंचा है, इसमें कोई शक नहीं है, बुर्ज खलीफा ऊंचा है दुनिया में, बट बच्चों उसकी सबसे बड़ी खास बात है कि एक ही बिल्डिंग है। समझ में आ रही बात? बट वहीं जाओगे मैनहट्टन में तो सत्तर अस्सी नब्बे मतलब इतनी की तो आम गली मोहल्ले में वहाँ पे मिल जाएगी, सत्तर अस्सी साठ की तो हर तीसरी चौथी बिल्डिंग होगी, बाकी उसी में कोई दिखाई देगी कि भाई कितने हैं, तो नब्बे माले के है, तो अस्सी माले की है, तो पिचहत्तर माले की है। तो इसीलिए आप लोगों ने बहुत सारी मूवीज़ में भी देखे होंगे, किंग कॉन्ग मूवी देखी होगी, और अरे आप लोगों ने तो खैर मैं समझता हूँ नाइन इलेवन की घटना तो देखी होगी, जहाँ पे ट्विन टावर का, ट्विन टावर पर अटैक हुआ तो न्यूयॉर्क में ही तो हुआ था ना बच्चों। तो इस तरह से इसको ध्यान रखना, न्यूयॉर्क को अमेरिका की इकोनॉमिक कैपिटल भी कहा जाता है, याद रहेगा। New York is a economic capital of USA, situated on the bank of river Hudson, ये तो मैंने पहले ही बताया है, और बाकी स्काई स्क्रैपर्स, बिग एप्पल इसका दूसरा नाम भी है। चलिए खैर, यहीं पर स्टेचू ऑफ लिबर्टी भी है बच्चों, यही बड़ी खास बात है, जो हडसन नदी के बीचों बीच स्थित है। देन आफ्टर जब वहाँ से आगे बढ़ोगे, जब इन सब चीज़ों से आप आगे बढ़ोगे तो कुछ और भी चीज़ें यहाँ पर बनती हुई दिखाई देंगी, जैसे वहीं पर फिलाडेल्फिया मिलेगा, जिसका, जिसके बारे में मैंने पहले ही बताया, बर्थ प्लेस ऑफ यूएसए, ठीक है। देन आफ्टर जो चर्चिज के लिए, अपने बड़े-बड़े चर्च के लिए, लाइब्रेरीज के लिए, इन सब चीज़ों के लिए बहुत ही फेमस है। वहीं पर वॉशिंगटन डीसी मिलेगा, देखो आप लोग, यहीं पर वॉशिंगटन डीसी होगा। डिस्ट्रिक्ट ऑफ कोलंबिया, ये स्पेशल टेरिटरी है जो ओनली फॉर एडमिनिस्ट्रेटिव एक्टिविटीज़ के लिए है, और देखोगे यहीं पर दुनिया के कुछ बड़े-बड़े हेडक्वार्टर्स इंस्टीट्यूशन के मिलेंगे, और यूएस के प्रेसिडेंट का हाउस भी है, सुना भी होगा आप लोगों ने, व्हाइट हाउस। व्हाइट हाउस यानी कि जब 1800 में राजधानी यहाँ पे लाई गई तो यहाँ पे सब डेवलप किया गया, तो व्हाइट हाउस आज की दुनिया में पावर का सबसे बड़ा इंडिकेटर के रूप में कहा जाता है, ठीक है। वहीं पे पेंटागन भी है, सुना भी होगा, मिलिट्री पावर का दुनिया में सबसे बड़ा सेंटर, यानी यूएस की जो मिलिट्री पावर है यहीं पर हेडक्वार्टर उसका देखा जाता है। तो पेंटागन है, व्हाइट हाउस है, इस जैसी बड़ी-बड़ी बिल्डिंग्स के लिए, बाकी इंटरनेशनल हेडक्वार्टर्स के लिए फेमस है। तो वॉशिंगटन डीसी आप लोग ध्यान रखिए। देन बच्चों वहीं पे आप नीचे आओगे और थोड़ा नीचे आप लोग आते रहो तो यहाँ पे एक शहर मिल जाएगा आप लोगों को, अटलांटा।
अटलांटा बच्चों आप लोग शायद जानते भी होंगे, 1996 का जो ओलंपिक हुआ था उसके लिए फेमस है, यानी कि बड़े-बड़े ग्राउंड्स के लिए, खेल के लिए, बड़े-बड़े स्टेडियम्स के लिए, स्पेशली इंडोर स्टेडियम्स के लिए दुनिया में कुछ सबसे बड़े स्टेडियम यहीं पे पाए जाते हैं। किसी समय दुनिया का सबसे बड़ा इंडोर स्टेडियम यहीं पे था, परंतु उसे अब गिरा के दूसरा बनाया गया, तो अब वो नहीं रही उतनी बड़ी। खैर कुल मिला के ये है कि अपने खेल के लिए बहुत फेमस है। और बच्चों एक खास बात आप लोग जरूर जानते होंगे, पेप्सी तो पीते होंगे, कोक तो पीते होंगे, कोक और पेप्सी का हेडक्वार्टर यहीं पर अटलांटा में ही है, ठीक है। यानी कोक का आविष्कार यहीं पर हुआ था। इस पॉइंट ऑफ व्यू से यह शहर बहुत ही फेमस है। क्लियर। वहीं पे बच्चों एक और शहर आप लोग सुनोगे, यहीं पर थोड़ा सा आप लोग ध्यान दो, अपने एटलस में जाओ तो एक और प्लेस मिलेगा, Cape Canaveral. Cape Canaveral, this Cape Canaveral city is also very very important city और place of USA because NASA launch their rocket from here. NASA द्वारा अपना रॉकेट यहीं से लॉन्च किया जाता है, पता है बच्चों? यानी कि नासा का जो हेडक्वार्टर है, लॉन्चिंग स्टेशन है, वो यहीं पर है। इस पॉइंट ऑफ व्यू से केप कैनेवरल इंपोर्टेंट है। जो यहाँ पर देखोगे यूएस का एक बड़ा ही महत्वपूर्ण राज्य है फ्लोरिडा, फ्लोरिडा राज्य में स्थित है और यहीं से लॉन्च किया जाता है। आप लोग कई बार मूवीज में देखे होंगे, नहीं तो न्यूज़पेपर्स में देखे होंगे, या फिर टीवी पर देखा होगा, ये प्लेस अक्सर दे-, देखा होगा आप लोगों ने, केप कैनेवरल। केप बच्चों सिंपल मतलब होता है कि एक ऐसा छोटा सा पतला लैंडमास जो समुंदर में निकला हुआ होता है। जैसे मान लो ये मुख्य भूमि चल रही है और ये एरिया सी है, तो उसका कोई पतला सा भाग ये समुंदर में डूबा हुआ है, तो यही कहलाएगा केप कैनेवरल, ठीक है। तो इसको आप लोग ध्यान रख सकते हैं, दिस इज केप कैनेवरल, ठीक है बच्चों। चलो इसके बाद आप वहीं पर नीचे आओगे तो मियामी मिलेगा। देखो आप लोगों को यहीं पर मियामी होगा। This Miami city is also very important. आप कहेंगे सर ऐसा क्या इंपॉर्टेंट है? बिल्कुल है बच्चों, this is also important city. Miami अपने सुंदर बीच के लिए दुनिया में फेमस है, बड़ी संख्या में टूरिस्ट यहाँ आते हैं। This is a one of the world famous tourist place, number of tourist यहाँ पर आते हैं। इस पॉइंट ऑफ व्यू से ये इंपॉर्टेंट शहर माना जाता है, ठीक बच्चों। चलिए भाई, अब जब इसके बाद आगे बढ़ते हैं तो यहीं पर बच्चों एक और शहर दिखाई देगा, another important city is that is New Orleans. देखो यहां पे होगा New Orleans, the city of black people और सिटी ऑफ फॉरेनर्स, इसके दो नाम हैं, the city of foreigners and the city of black people. यानी कि most of population of this city specially migrated from Africa और from different part of the world. यहाँ से, यहाँ पर यूरोप के पॉपुलेशन कंपेरेटिवली कम है। हुआ ये कि जब ये कोलोनाइजेशन की प्रोसेस चल रही थी और शुरू हुआ स्लेवरी का व्यापार, तो अफ्रीका से बड़ी मात्रा में दासों को भर के इस एरिया में कृषि कार्यों के लिए लाया गया। बाद में उद्योग धंधे स्थापित हुए तो दासों को खरीद के उसमें भी लगाया गया धीरे धीरे। मेनली यह एरिया जो फेमस था वो फेमस था आपके, अ, कृषि कार्यों के लिए। तो बाद में जब दासता खत्म हुई तो धीरे धीरे सब स्वतंत्र हुए, इन शहरों में आके इकट्ठा होने लगे और फिर ये नाम ही पड़ गया कि सिटी ऑफ ब्लैक पीपल, यानी कि more than 25% population of this city are from African, African continent, यानी कि कह सकते हैं निग्रो पाए जाते हैं। लुसियाना स्टेट में आप लोग सुने होंगे, इंडिया के भी बॉबी जिंदल, यानी कि यहाँ पे वो गवर्नर भी रह चुके हैं। तो इस तरह से इस सिटी को ध्यान रखना। जब इकोनॉमिक एक्टिविटी की बात करोगे बच्चों तो this city is very very famous for cotton industry and specially famous for refinery. अब आप कहेंगे सर कॉटन इंडस्ट्री कैसे? बिल्कुल जरा सा आप लोग अपनी इकोनॉमी मैप में जाओ तो देखो इसके बैकग्राउंड में कॉटन बहुत हो रहा है। देखो ये रहे कॉटन, कॉटन बॉल्स दिख रही होंगी, सिंबल्स यहाँ से देख लेना, यहाँ पे कॉटन बॉल्स दिख रही हैं और जब कॉटन होंगी तो कॉटन इंडस्ट्री होगा। और बच्चों इस वाले मैप में जब देखोगे तो इसके आसपास के एरिया में, यानी कि स्पेशली गल्फ ऑफ मैक्सिको में बड़ी मात्रा में पेट्रोलियम निकाला जाता है, मैंने बताया भी था आप लोगों को। और यह पेट्रोलियम भेजा जाता है न्यू ऑरलियंस में, तो रिफाइनरी के लिए बहुत ही फेमस है। इस पॉइंट ऑफ व्यू से इस शहर को आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। देन बच्चों वहां से जब आगे बढ़ोगे तो यूएस का एक बहुत ही महत्वपूर्ण शहर आपको यहाँ पे स्टेट मिलेगा, टेक्सास। देखो आप लोग यहीं पर एक बड़ा ही महत्वपूर्ण शहर मिलेगा टेक्सास। टेक्सास जो है यूएस का कह सकते हो मेनलैंड पर सबसे बड़ा स्टेट है एंड पॉलिटिकली सबसे महत्वपूर्ण स्टेट में देखा जाता है और इकोनॉमिकली भी सबसे महत्वपूर्ण है। इसीलिए आप लोग यूएस में खास बात देखोगे, टेक्सास लोग अपने को बड़ा सुपीरियर मानते हैं। पता आप लोगों को टेक्सेस, टेक्सास जो होते हैं दे फील कि yes we are superior and remain जो है बाकी सब ऐसी हैं। क्यों? आप देखोगे खासकर आज से डेढ़ दो सौ साल पहले, चूंकि ज्योग्राफिकली जब इस एरिया को देखोगे तो आप अपने मैप में जाओ तो फिजिकल मैप में देखोगे तो ये ज़्यादातर एरिया प्लेन है। देखो ये मिसिसिपी का प्लेन एरिया है, लोअर प्लेन है, परिणाम है कि बहुत ही फर्टाइल एरिया है। तो इसीलिए यहाँ पर गन्ने की खेती, यहाँ पर कॉटन की खेती, यहाँ पर अन्य दूसरे एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज बहुत ज़्यादा होती। उसके साथ साथ स्पेशली चूंकि प्लेन एरिया था, टेम्परेट साइक्लोन, टेम्परेट कंडीशन भी रहती ज़्यादातर समय, ट्रॉपिकल भी गर्मियों में हो जाते हैं, कुछ समय के लिए ट्रॉपिकल भी रहती है। परिणाम स्वरूप यहाँ घास भी खूब होती है बच्चों, तो यहाँ पर पशुपालन भी खूब होता है। इसीलिए एक खास बात देखो कि दुनिया के कुछ सबसे बड़े बड़े रेंच यहाँ पे मिलेंगे जिनका एरिया बच्चों ध्यान रख, आपको सरप्राइज होगा, दस दस हजार स्क्वायर किलोमीटर के, दस दस हजार स्क्वायर किलोमीटर के, ग्यारह ग्यारह हजार स्क्वायर किलोमीटर के यहाँ कई बड़े बड़े रेंच है। रेंच बताया था ना, पशु बाड़ा, यानी कि इतने हजारों हजारों पशु चर रहे हैं अलग अलग एरिया में, अलग अलग बॉक्स ब्लॉक्स बने हुए, उन ब्लॉक्स में रह रहे, जिनकी देखभाल ईच एंड एवरी का डाटा, उसका टाइमली पहुंचाना, well manage, highly well manage way में पशुपालन होता है। तो जो यहाँ के टैक्सेशियन लोग थे वे अपने आप को बहुत सुपीरियर कि भाई हम बड़े रिच हैं। बाद में जो मॉडर्न टाइम में इसका कुछ दूसरे तरह से इफेक्ट देखा गया, क्योंकि मैदानी भाग था, तो मैदानी भाग होने की वजह से बाद में रिसर्च हुआ तो पेट्रोलियम भी मिला। इसलिए बच्चों एक खास बात देखोगे, इस बात को आप लोग समझिए कि जो क्षेत्र जब इकोनॉमिकली डोमिनेट करता है तो धीरे धीरे पॉलिटिकली भी डोमिनेट करने लगता है। Yes, exactly it happened here. आप लोग यहां पर देखोगे यूएस के सबसे ज्यादा प्रेसिडेंट देने वाले स्टेट में यही स्टेट है। एक बात फैक्ट ध्यान रखना कि ये सबसे बड़ा स्टेट है, पहला मेनलैंड पे, मेनलैंड पे ध्यान रखना, बाकी वैसे एज होल अलास्का है, यानी कि कह सकते हो ये जो यूएस है यहाँ पर 48 स्टेट हैं, ठीक है, इस 48 स्टेट में ये सबसे बड़ा है, बाकी एज ए होल जो है अलास्का सबसे बड़ा माना जाता है। खैर <clears throat> तो सबसे ज्यादा प्रेसिडेंट देने वाला राज्य कौन है? टेक्सास। सबसे ज्यादा बाप बेटा राज्य देने वाला भी कौन है? टेक्सास। यानी कि अब तक चार प्रेसिडेंट ऐसे हैं जो बाप बेटे, यानी कि बाप भी बना है बेटा भी बना, तो उनमें आप जब देखोगे तो उनमें गिनती होती है आपके टेक्सास की, यानी कि चार में से दो जो हैं यहीं से बने। उसी में से आपने एक एग्जाम्पल जरूर सुना होगा जो रिसेंट है, जो आपके लिए जाना तो ठीक है, नहीं तो कोई ऐसा जरूर नहीं। George W Bush, George senior, है ना, आप लोगों ने सुना होगा, ये बाप बेटा पहले प्रेसिडेंट रहे थे और इस पॉइंट ऑफ व्यू से यही इंपॉर्टेंट, ठीक है। तो चलो खैर, तो यहाँ पर इसके बाद टेक्सास के एक और करंट में कुछ बात आप लोग याद करिए। मोदी साहब यहाँ गए, गए थे, how do Modi, कुछ ऐसा वहाँ पर स्लोगन चल रहा था, बहुत बड़ी सभा हुई थी, याद करिए जरा, कोरोना से कुछ दिनों पहले जब कोरोना का संकट नहीं आया था तो मोदी साहब की एक बहुत बड़ी रैली हुई थी। कहाँ पे हुई थी बच्चों? ह्यूस्टन में। यस, ह्यूस्टन इसका एक महत्वपूर्ण शहर है, राजधानी भी है, और खास बात है दुनिया की पेट्रोलियम कैपिटल के नाम से भी जाना जाता है। यानी कि दुनिया की जो सबसे बड़ी बड़ी पेट्रोलियम की कंपनी है पंद्रह बीस, उन सभी के हेडक्वार्टर यहीं पर स्थित है, ठीक है। तो इस तरह से देखिए मोदी साहब ने वही सोचते हुए वहाँ पर सभा की थी, और बाकी पॉलिटिकल अपना गेम जो था वो था ही। खैर कुल मिला के यह जो एरिया है इस पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट हो जाता, आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक बच्चों। तो टेक्सास, टेक्सास बंदरगाह शहर भी है, ए, <clears throat> जो ह्यूस्टन भी है वो बंदरगाह शहर भी है, कोस्ट से अंदर अस्सी किलोमीटर है, परंतु यह कैनाल्स के थ्रू जुड़ा हुआ नदी का आंतरिक भाग और फिर कैनाल। <clears throat> इसी के माउथ पे एक दूसरा शहर मिलेगा Galveston, that is also important.
तो इसी के बाद बच्चों एक दूसरा महत्वपूर्ण शहर आता है Galveston, that is equally important क्योंकि यह भी टेक्सास का एक महत्वपूर्ण बंदरगाह शहर है and it also famous for petroleum and natural gas, specially refineries के लिए बहुत ही फेमस है, याद रहेगा। देन बच्चों एक और महत्वपूर्ण शहर कहीं से ऊपर जाओगे जो पेपर में पूछा जा सकता है, ये नाम आप लोगों ने सुना भी होगा, डेनवर। एक कुछ प्रोडक्ट यूज करते हैं आप लोग, बताइए। एक आप लोगों ने डीओ यूज किया होगा, डीओ आता है डेनवर के नाम से। Denver is also known as one mile high city, पता बच्चों आप लोगों को, this city is also known as one mile high city, यानी कि कह सकते हो लगभग 1800 मीटर की हाइट पर स्थित है, रॉकी पर्वत के पूर्वी ढालों पर, और यह वेस्टर्न कैपिटल ऑफ यूएसए भी कहलाती है। याद रहेगा। ईस्टर्न कैपिटल क्या है as a whole Washington DC, but कुछ ऐसी एक्टिविटीज जो हैं वो यहाँ पर भी कुछ समय के लिए होते हैं, क्योंकि यह एरिया प्रेसिडेंट यहाँ पे आते हैं और कुछ समय के लिए छुट्टियों में यहाँ पर रुकते हैं, तो यहाँ पर बहुत सारी एक्टिविटीज होती रहती हैं एडमिनिस्ट्रेटिव। तो इस तरह से इस शहर को भी, डेनवर को भी याद रखना है। क्लियर? चलिए बच्चों <clears throat> इसके बाद जब हम लोग आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर इस एरिया में कुछ शहर इंपोर्टेंट हो जाते हैं। यहीं पर एक और इम्पोर्टेंट एरिया हो जाता है जो पर्यटन के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट है, येलो स्टोन नेशनल पार्क। याद रहेगा बच्चों, सुना नाम Yellowstone national park. Yellowstone national park, जिसका ओल्ड फेथफुल गीजर आप लोगों ने सुना होगा नाम, ओल्ड फेथफुल गीजर क्या है भाई? ये दुनिया में एक बड़ा ही एक अजूबी चीज है, जहाँ हर चौसठवें मिनट पर, हर चौसठवें मिनट पर पानी बहुत तेजी से उछलता है, यानी कि यहाँ पर कहीं-कहीं गर्म जल के स्रोत हैं कई सारे, तो उन्हीं में से एक बड़ा ही फ़ेमस है ओल्ड फेथफुल गीजर, जिसके माउथ से अचानक पानी एकदम ऊपर उछलता है बहुत तेज़ी से। और यह हर चौसठवें मिनट पर होता है, घड़ी मिला लो। तो इसीलिए नाम दे दिया गया इसका ओल्ड फेथफुल गीजर। और यहीं पर ये येलोस्टोन नेशनल पार्क है, यहाँ पर जीव जंतुओं के संरक्षण के लिए बहुत बड़ा एरिया बनाया गया। और इसका महत्व इस रूप में भी है बच्चों <clears throat> कि रेड इंडियंस का यह जो एरिया है, एक उनका आज बचा खुचा आवास भी नेचुरल हैबिटेंट कह सकते हो। यानी कि जो रेड इंडियंस ओरिजिनली बचे हुए हैं, ज़्यादातर तो रेड इंडियंस मिक्स हो गए मैंने आपको बताया था कि जब यूरोपियंस यहाँ पे आए, आप लोगों ने मेस्टिजो पढ़ा था ना, याद करिए साउथ अमेरिका के कंटेक्स्ट में, तो जो यहाँ के लोकल लोग थे उनसे यूरोपियन लोगों ने ज़बरदस्ती या आराम से जैसे भी हुआ शादी कर ली। परिणाम ये हुआ कि धीरे धीरे सारी रेस मिक्स हो गई। तो वही रेड इंडियन और यूरोपियन का मिक्स मेस्टिजो कहलाता है, जो मैंने चर्चा किया हुआ, याद करिए। तो यहाँ पे अभी भी बहुत सारे रेड इंडियंस लगभग तीन चार लाख बचे हुए हैं, जिन्होंने कभी भी यूरोपियन से कोई संपर्क नहीं किया, तो ओरिजिनली इसी एरिया में कुछ पाए जाते हैं। इस पॉइंट ऑफ व्यू से इस एरिया को बच्चों आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए अब इसके बाद जब आगे बढ़ते हैं, इसके बाद जब आगे बढ़ते हैं तो वहीं पर <clears throat> इस एरिया में आप लोगों को याद हो डुलूथ, मिलवाकी, शिकागो, ये बच्चों बड़े इंपॉर्टेंट शहर हैं और विशेष रूप से कुछ विभिन्न तरह की इकोनॉमिक एक्टिविटीज करते रहते हैं। यदि मिलवाकी की बात करोगे तो मिलवाकी, चूंकि मैंने पढ़ाया था आप लोगों को, ये जो पूरा बैकग्राउंड ये वाला है, ये बच्चों जरा याद करो कौन सा एरिया है। तो सिंपल सी बात आप भी कहेंगे अरे सर ये ग्रेट प्लेन का एरिया था, और एक ग्रेट प्लेन का एरिया जो था किसके लिए फेमस है? एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज के लिए या फिर एनिमल रियरिंग के लिए। अब जरा सोचिए यहाँ पे जहाँ हजारों हजारों किलोमीटर्स के स्क्वायर किलोमीटर्स के रेंच होंगे, हजारों हजार स्क्वायर एकड़ में, किलोमीटर्स में कह लो बल्कि, यहाँ पर खेत होंगे, तो जनसंख्या है कम, यानी कि मशीनरी की जरूरत पड़ेगी। तो यहाँ पर स्पेशली मिलवाकी में कृषि से संबंधित बड़ी बड़ी मशीनों का निर्माण होता है, जो इस रूप में एक फेमस शहर है, यानी कह सकते हैं एग्रीकल्चरल इंस्ट्रूमेंट्स के लिए प्रसिद्ध है। जैसे अपने इंडिया में आप लोगों ने जरूर सुना होगा फरीदाबाद, हरियाणा में फरीदाबाद देखोगे जब कृषि क्रांति हुई तो धीरे धीरे जब इंडिया में truck, tractor, trolley, thresher, Cultivator, rotavator, harvester, combine machine, इन सभी इंस्ट्रूमेंट की डिमांड बन, डिमांड बढ़ी तो धीरे धीरे हैदरा फरीदाबाद एक एग्रीकल्चरल सेंटर के रूप में उभर गया। ठीक है, तो इस तरह से इस शहर को आप लोग ध्यान रखिएगा, किसको, मिलवाकी को। वहीं नीचे आपको मिलेगा शिकागो, जिसे विंडी सिटी भी कहा जाता है। Chicago is also known as windy city. और एक बड़ी खास बात दिखाई देती है कि यह दुनिया का सबसे बड़ा मांस मंडी है बच्चों। पता आप लोगों को, यहाँ पर सबसे बड़ी देखोगे मतलब बीफ और पोर्क का प्रोडक्शन होता है और different part of the world export होता है, ये बात ध्यान रखना। दूसरा, NCERT में देखो जगह लाइन बड़ी अच्छी लिखी हुई कि दुनिया का सबसे बड़ा रेलवे जंक्शन भी यहीं पर है। दुनिया का सबसे बड़ा रेलवे जंक्शन भी शिकागो में ही है। और शिकागो का आप लोगों ने <clears throat> 1990, 1896 का आपने शिकागो में विवेकानंद जी का वो भाषण वाला जो सुना होगा, जो उन्होंने भाषण दिया था, जो आज भी अपने आप में दुनिया में माइलस्टोन है, धार्मिक सम्मेलन जो हुआ था। तो कुल मिला के कहने का मतलब ये है बच्चों की शिकागो एक इम्पोर्टेंट सिटी है और न्यूयॉर्क के बाद यह शहर बहुत ही महत्वपूर्ण शहर माना जाता है। ठीक है, तो इस तरह से शिकागो, फिर वहीं पर गैरी भी है, मैंने कभी बताया भी था गैरी और गैरी स्टील के लिए बहुत फेमस है, स्टील इंडस्ट्री के लिए। वहीं पर फिर देखोगे बच्चों लेक के किनारे डेट्रॉइट भी है, जो मैंने पहले बताया automobile capital of the world भी कहा जाता है। और वहीं पे अपलेशियन का रीजन है, वहीं पर क्षेत्र है आपका पिट्सबर्ग। याद करिए जरा, यहीं पर सिटी कौन सा है, पिट्सबर्ग, जिसे विशेष रूप से कहते हैं steel capital of the world. किस नाम जाना जाता है, steel capital of the world. यानी कि शुरुआती दौर में, आज से आधुनिक समय में जो स्टील इंडस्ट्री का विकास हुआ है, विशेष रूप से यहीं से दुनिया के विभिन्न भागों में फैला। ठीक है, और देखते देखते आज की डेट में दुनिया का सबसे बड़े इंडस्ट्रीज में से एक माना जाता है लोह इस्पात इंडस्ट्री। और बच्चों कितनी महत्वपूर्ण है लोह इस्पात इंडस्ट्री कि इसे अर्थव्यवस्था की स्केलेटन कहा जाता है। ठीक है, तो इसीलिए पिट्सबर्ग पेपर में आपके कई बार पूछा भी गया है। But nowadays due to problem of raw material अब यह जंक यार्ड के रूप में बदल गया है, क्योंकि ज़्यादातर जो लोह इस्पात उद्योग हैं वे झीलों के आसपास अब सेटल्ड हो गए। अब अपलेशियन क्षेत्र में बहुत कम रह गए। कारण ये है कि अपलेशियन के क्षेत्र में कोयला तो मिलता है परंतु लोहा दूर से आता है। खासकर सुपीरियर झील के पश्चिम में बच्चों शहर था, याद करो जरा, मैंने बताया था मेसाबी, याद करो जरा, एक शहर मैंने बताया था मेसाबी, वर्मिलियन, ये दोनों शहर यहाँ पे, दोनों छोटे छोटे दोनों माइंस यहाँ पे स्थित हैं। खुली खाने हैं जिनसे बड़ी मात्रा में लोहा उत्तम किस्म का निकाला जाता है और ट्रांसपोर्टेशन के थ्रू यानी कि झीलों द्वारा नेविगेशन करते हुए भेज दिया जाता है दूसरी साइड में। तो यहाँ पर अब ज़्यादातर स्थापित हो गए हैं झीलों के आसपास, जैसे गैरी है, शिकागो भी फेमस है, बुफेलो है, क्लीवलैंड है, ये कई सारे लोह इस्पात के केंद्र अब झीलों के आसपास स्थापित हो गए। इस तरह से NORTH AMERICA के नगरों को बच्चों ध्यान रखना। देन वहीं पाओगे मैक्सिको मिलेगा। मैक्सिको की सिटी आप लोग जानते हैं क्या है, मैक्सिको शहर की राजधानी, ए, मैक्सिको देश की राजधानी क्या है, मैक्सिको सिटी। और मैक्सिको सिटी भी दुनिया के सबसे बड़े शहरों में गिनती की जाती है। इसके बाद बच्चों एक बड़ी खास बात आप लोग देखोगे कि यहीं पर एक शहर इसका है ची हुआ हुआ। देखो अपने मैप में ची हुआ हुआ, ची हुआ हुआ एक महत्वपूर्ण शहर है जो दुनिया की सबसे बड़ी चांदी की खान है। मैक्सिको आज भी दुनिया का सबसे बड़ा चांदी उत्पादक देश है, ध्यान रखिएगा, और उसकी सबसे बड़ी खान है ची हुआ हुआ, ठीक है। इसके बाद बच्चों नीचे आएंगे तो कई सारे छोटे-छोटे देश मिलने शुरू हो जाएंगे, जैसे यहीं पर बेलीज होगा, फिर नीचे वहीं पर हंडुरास होगा, आप वहीं पर देखोगे अल सल्वाडोर होगा, ग्वाटेमाला होगा। देखो यहीं पे सब छोटे-छोटे देश मिलते जाएंगे। निकारागुआ बच्चों आप लोग यहीं पर जो स्थित देश होगा ध्यान रखिएगा, जिसकी कैपिटल मानागुआ है। और पनामा कैनाल के पैरेलल यहाँ पर भी एक कैनाल बनाने का प्रस्ताव है और हो सकता है भविष्य में बन जाए, तो इसको आप लोग ध्यान रख सकते हैं, ठीक है। और यहीं पर नीचे आओगे तो पनामा देश मिलेगा जिसकी कैपिटल पनामा है। और यहीं पर बच्चों आपको एक मिलेगा गल्फ ऑफ मैक्सिको और गल्फ ऑफ गल्फ ऑफ मॉस्क्यूटो और कोस्ट ऑफ मॉस्क्यूटो, पता आप लोगों को, या मॉस्क्यूटो कोस्ट, मच्छरों वाला तट हो सकता है, बिल्कुल। कभी पूछा पूछा जा सकता है कि मॉस्क्यूटो कोस्ट कहाँ पे है, तो मॉस्क्यूटो कोस्ट बच्चों ध्यान रखना, यहाँ पर आपके विशेष रूप से जो देश है आपका निकारागुआ और कोस्टारिका, ये जो सारा कोस्ट है कोस्टारिका, निकारागुआ और पनामा का, ये जो कोस्ट कहलाता है मॉस्क्यूटो कोस्ट, और जो झील के वो कहलाती क्या बोलते हैं गल्फ है, वो मॉस्क्यूटो गल्फ कहलाती। इसीलिए शायद आप लोगों को याद हो, कुछ सुना हो, नहीं तो जान जाइए जस्ट फॉर इंफॉर्मेशन, कि जब पनामा कैनाल बनके तैयार हुई तो उसके इंजीनियर को जेल में डाल दिया गया। पनामा कैनाल जब बनाई जा रही थी तो उसके उस बनने के दौरान बहुत सारे लोग मर भी गए थे, तो कई बार काम रुका भी, बट इंजीनियर की जिद की वजह से बार-बार वो काम शुरू भी किया जाता था, परंतु कई बार दुर्घटना होती थी, यानी कि लोग मर वगैरह जाते थे, खासकर मलेरिया से। चूंकि ये रीजन देखो यहाँ पे नीचे इक्वेटर है ना, तो इक्वेटर के पास होने की वजह से यहाँ पर अक्सर मलेरिया हो जाता था। पर इंजीनियर की जिद नहीं, काम होना है, होना है, कैसे भी होना है, तो बहुत सारे लोग मर भी गए थे। चूंकि इंजीनियर वो फ्रेंच का था, फ्रांस, फ्रांस की सरकार बनवा रही थी और फ्रांस, फ्रेंच इंजीनियर था, तो यहाँ पर यानी फ्रांस के लोग भी बहुत सारे मरे होंगे। तो जब ये प्रोजेक्ट 1914 में कंप्लीट हुआ और ओपन किया गया और इंजीनियर अपने देश में गया, तो उसको वहाँ गिरफ्तार कर लिया गया और उसे अपराधी घोषित कर दिया गया कि इसकी वजह से इतने सारे लोग मरे हैं और उनके मारने का अपराधी है। यदि ये जिद नहीं करता तो उम्मीद है इतने लोग नहीं मरते। खैर, जेल में डाल दिया गया बेचारा, उसके जो भी सम्मान उम्मान थे सारी चीज़ें छीन ली गई, देश में बड़ी बेइज्जती की गई उस, उस बेचारे की। बट जब ये खुली कैनाल खुल गई, जिसकी वजह से शिप का आना जाना तेज हुआ, नीचे मैंने आप लोगों को बताया था एक graveyard of navigator Drake passage, जिससे जाना बड़ा मुश्किल था और तेरह हजार किलोमीटर की एक्स्ट्रा दूरी तय करनी पड़ती थी। यह सब बचत होने लगी, दुर्घटनाएं कम हुई, यात्रा सुरक्षित हुई।
तब फिर उस बेचारे को कई सालों बाद फ्री किया गया, सब रिस्पेक्ट वापस किया गया और सारी चीज़ें उसको दी गई, वे सारी बाद में प्रोवाइड कराई गई। तो इस तरह से नाम पड़ गया इसका गल्फ ऑफ मॉस्क्यूटो और मॉस्क्यूटो कोस्ट। तो इस तरह से आप लोग ध्यान रखिएगा। इसी सब के सामने यहाँ पर आप लोगों को देखोगे बच्चों द्वीप मिलेंगे। ये द्वीप कहलाते हैं ग्रेटर एंटिलीज और ये कहलाते हैं लेसर एंटिलीज। देखो आप लोग, ग्रेटर एंटिलीज मतलब those island which are bigger in size and Lesser Antilles means those island which are smaller in size. तो इस तरह से यहाँ पर आपको मिल जाते हैं। इसी में क्यूबा है जिसे sugar bowl of the world भी कहा जाता है, जिसकी काली मिट्टी, उष्णकटिबंधीय जलवायु यानी tropical type of climate and black soil are very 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 favourable for the cultivation of, क्या बोलते हैं, शुगर केन। बहुत बड़ी मात्रा में शुगर केन यहाँ पर बनाई जाती है और इसके कई सारे क्षेत्रों में शुगर केन का प्रोडक्शन होता है। इसलिए आप लोग देखोगे यही एरिया जो वेस्ट इंडीज के नाम से जाना जाता है, यहाँ पे इंडियन लोग बड़ी संख्या में पाए जाते हैं। इसलिए कभी वेस्ट इंडीज का टीम आप लोग देखोगे तो उसमें इंडियन लोग अक्सर एक दो मिल जाएँगे बच्चों। तो इंटरेस्टिंग बात ये रही कि यही एरिया वेस्ट इंडीज है। वेस्ट इंडीज ध्यान रखना कोई देश नहीं है, West Indies is a geographical region और उसी में दो ग्रुप बन जाते हैं, Greater Antilles and Lesser Antilles, और उसी में क्यूबा, हैती, जमाइका, ये सब ग्रेटर एंटिलीज में, और नीचे ग्रेनाडा, छोटे-छोटे और बहुत सारे देश जो यहाँ पर मिलेंगे वो लेसर एंटिलीज में, याद रहेगा। और यहीं पर बच्चों छोटे-छोटे द्वीपों में फैला हुआ क्षेत्र मिलेगा बहामास, ठीक है। तो बहामास का रीजन आपको वहां पर दिखाई देगा। तो इस तरह से NORTH AMERICA को आप लोग डिफरेंट वे में पढ़ सकते हैं। बाकी तो मैंने पढ़ाई दिया था कि एंग्लो अमेरिका का कंसेप्ट यूएस और कनाडा के कंटेक्स्ट में, और बाकी का जो मैक्सिको से और आसपास के सब लैटिन अमेरिका। हाँ बच्चों एक खास बात इधर आ जाते हैं, यूएसए का तो फोर्टी, 48 स्टेट हो गए, अब फोर्टी नाइन्थ स्टेट यहीं पर देखोगे आपको मिलेगा अलास्का। एज ए होल कहो तो ये सबसे बड़ा राज्य है जिसे 1867 में रसिया से खरीदा गया था, और जब ये खरीदा गया तो उस समय इसकी बहुत बुराई हुई, और उस समय के विदेश मंत्री जो थे जिन्होंने ये इनिशिएट करके खरीदा था उनकी बड़ी मतलब आलोचना हुई, बहुत लोगों ने क्रिटिसाइज किया कि बेसिकली इस पर्सन को लगता है कुछ वो मिल गया है, रिश्वत इश्वत खरीद के लाया है, और वो भी खरीद के लाया क्या भाई, आइस। सारा एरिया ज़्यादातर हाई लैटिट्यूड पर होने की वजह से कवर विद आइस, तो इसीलिए उसे नाम दिया गया सेवर्ड का बुद्धू बॉक्स, सेवर्ड का आइस बॉक्स, कि सेवर्ड साहब 2 करोड़ यूएस डॉलर में खरीद के लाए हैं, बेफालतू में चीज़, कोई कम जरूरत थी हमें।
बट इंटरेस्टिंग बात, इन 1902, 1902 में पहले ही झटके में यहाँ पर 2 करोड़ यूएस डॉलर का सोना निकल आया। तब लोगों की बुद्धि खुली, ना भाई वो तो सही काम किए थे। और उसी के बाद मतलब सोने की बहुत सारी खाने, इसी पर आप लोगों ने डिस्कवरी का प्रोग्राम भी देखा होगा, gold rush in Alaska. <clears throat> Gold rush in Alaska एक प्रोग्राम भी है। इसकी कैपिटल आप देखोगे एंकरेज है, और स्ट्रेटेजिकली, इकोनॉमिकली, क्योंकि पेट्रोलियम, नेचुरल गैस, सोना, इन सब चीज़ों से भरा हुआ है। टूरिस्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत फेमस है, बड़ी संख्या में टूरिस्ट यहाँ पर घूमने जाते हैं। एंड स्ट्रेटेजिकली इम्पोर्टेंट है क्योंकि रसिया के, रसिया को घेरने में यह स्थान बड़ा ही महत्वपूर्ण, बहुत ही नज़दीक स्थित है। तो इस तरह से इस सभी एरिया को बच्चों आप लोग बहुत ही ध्यान से जरा सा पढ़िए। और हाँ भाई, 50वां राज्य भी तो है, तो जब 50वां राज्य यूएस की बात करोगे तो ये साहब हुए हवाई द्वीप, Hawaii island. This Hawaii land, Hawaii island is a fifth, fifth state of USA, और यह एक द्वीपी है जिसके द्वीपी राज्य है जिसकी कैपिटल आप लोगों ने सुनी होगी होनोलुलु। गन्ने की खेती के लिए बहुत ही फेमस है और ये पूरा एरिया वोल्केनो से बना हुआ। वोल्केनो में यहीं का वोल्केनो आप लोगों ने सुना होगा, मोना लोआ और मोना किया, है ना। मोना लोआ जो इस एरिया का सबसे ऊंचा एक्टिव वोल्केनो है, चूँकि ट्रॉपिकल क्लाइमेट है, वोल्कन, वोल्केनिक सॉइल है, यानी कि ब्लैक सॉइल है, तो ज़्यादातर एरिया बहुत ज़्यादा ग्रीनरी से, लश ग्रीनरी से ढका हुआ है। तो यह प्रशांत का हरी मणि भी कहलाता है। पता आप लोगों को, प्रशांत का हरी मणि यानी कि ग्रीन एमरल्ड भी के नाम से, ग्रीन एमरल्ड के नाम से भी जाना जाता है। तो इस तरह से इस पूरे एरिया को बच्चों आप लोग ध्यान रखिएगा और फिर अगली क्लास में हम लोग मिलेंगे, चर्चा करेंगे। तब तक बाय, थैंक यू, ओके।